हेलो इन्वेस्टर कैसे हैं आप सभी लोग जैसा कि आपको पता होगा कि यूएस के एलेक्शन के रिजल्ट आ चुके हैं और वहाँ पे डुनाल ट्रम्प जो है वो जीत चुके हैं और 47th यूएस प्रेसिडेंट वो होंगे ये बहुत ही बड़ा इवेंट था यूएस के हिस हैं और डुनाल ट्रम्प यहां पे जीत चुके हैं और वह अगले यूएस के प्रेसिडेंट होंगे तो इस वीडो में हम बात करेंगे कि डूनाल ट्रम्प के परेसिडेंट बनने से किस तरीके से इंडियन स्टॉक मार्केट में एक impact आएगा राइट वो impact positive way में हम यहाँ पर discuss करेंगे as well as कुछ हम disadvantages भी यहाँ पर देखेंगे plus geographical views अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर Donald Trump के president बनने से क्या क्या चीजें change हो सकती है उसके बारे में हम बात करेंगे यह सारी videos में जो भी हम एक perception draw कर रहे हैं वो draw कर रहे हैं क्योंकि last time जब आप देखो कि Donald Trump already एक अपना term complete कर चुके हैं plus यहाँ पर जो भी उन्होंने अपनी manifesto में या फिर जो भी release में उन्हें बात करी हैं जो वादे करी हैं उनके basis पर हम इस चीज को यहाँ पर discuss करेंगे राइट तो चलिए video start करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे Trump versus Russia के बारे में जैसा कि आपको पता होगा Russia Ukraine war की वज़े से USA ने बहुत सारे सैंसन जो है वो Russia पर impose करें थे और एप्रोक्स 20,000 सैंसन यहाँ पर रसिया के उपर impose किये हुए हैं बट क्योंकि आप Donald Trump यहाँ पर प्रेसिडेंट है पहले जो बाइडन थे तो जो Trump की policy है वो जहां तक मुझे लगता है बहुत ही simple रहने वाली है उनका जो main focus रहेगा वो US की economy पे रहेगा उनका मानना यह है कि already बहुत सारे पैसे हम Ukraine को दे चुके है ठीक है क्यों हम अपने inflation पर काम क्यों नहीं कर रहे हम अपने वहाँ पर inflation को क्यों नहीं control कर रहे जॉब क्यों नहीं create कर रहे इसके उपर उनका ज्यादा focus रहेगा लास्ट टर्म में भी अगर आप देखो तो वो Russia के प्रती ओके ओके थे बट अगर मैं बात करूँ सेंसन के उपर तो मुझे नहीं लगता कि उनका जो एक तरीके से आप यह मान के चलिए उनका जो soft hand रहने वाला है रसिया की तरफ राइट अगर आप देखोगे इरान के लिए तो इरान के लिए मुझे लगता है वो बहुत ही कड़क रहने वाले हैं more than जो बाइडन ठीक है जो बाइडन थोड़ा सा नर्म थे अगर मैं बात करूँ इरान के प्रस्पेक्टिव से बट यहाँ पे इतना नर्म नहीं रहेंगे इरान के प्रस्पेक्टिव से बट रसिया के प्रस्पेक्टिव से maybe they could be more soft आगे अगर मैं बात करूँ ट्रॉम्प versus चाइना ठीक है तो यहाँ पे अभी जो पॉलिसी अगर एक competition बना रहता है और चाइना बहुत ज़्यादा डंपिंग भी करता है यह भी हम सभी जानते हैं तो USA बहुत ही अच्छे तरीके से आप देखोगे कि अभी ट्रॉम्प के टाइम पे वो बहुत ज़्यादा हो सकता है उन पे टैरिफ बहुत सारी लगा सकते हैं चाइना पे चाइना को counter कर सकते हैं और जितना ज़्यादा कोई चाइना को counter करेगा उसका impact आएगा इंडिया पे मतलब इंडिया को एक advantage मिल सकता है with respect to stock point of view से भी और with respect to other perspective तो अगर हो सकता है कि बहुत सारी investment भी इंडिया में आए with respect to companies तो ये बहुत important point है Trump versus China point of view को अगर मैं हम यहाँ पे discuss करें next अगर मैं बात करता हूँ तो दिखिए अगर जैसे कि आपको पता होगा कि October महिने की अगर मैं बात करोओ तो एक लाग करोड से ज़्यादा FFI ने sell किया था अभी जो US का election है उसका result आ चुका है हम सब को पता है कि जो Trump है वो जीतने वाले हैं उसका आप आज का अगर आपने market देखा होगा तो market में positive impact भी था same US के market में भी एक positive impact था तो हम ऐसा एक एक जस अजंसन लगा रहे थे कि जो FFI हैं वो चाइना गई है चाइना में investment करने के लिए गई हैं और जापान में investment करने के लिए गई हैं या कुछ जो FFI हैं वो cash पर बैठे हुए हैं यहां पर चीज बहुत ही important है वो यह है कि क्योंकि Trump जो है वो चाइना को counter करेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से तो अगर कोई यह सोच रहा था कि चाइना का जो market है वो undervalued है तो most probably ऐसा हो सकता है कि वहां से जो inflows है वो return आ सकता है कहां पे Indian stock market में तो यह भी एक positive point है which we could consider next आप देखो कि Trump versus Middle East तो Middle East में एक चीज बहुत important है मैंने देखा था कि बहुत सारे जो Trump के हमने भासन सुने थे उसमें एक चीज बहुत important थी कि Trump ने बोला कि मैं war रुकवा दूँगा चाए वो Middle East की बात हो या रसिया उक्रेन की war हो अगर war रुकती है तो सबसे important चीज है जो crude oil का weight है वो कम होगा और energy crisis यहाँ पर control होंगे तो obviously जो energy वाले stocks है उन पर ध्यान दिया जा सकता है दूसरा यहाँ पर चीज और है कि अगर हम बात करें इरान की तो इरान के लिए Trump का जो soft hand है वो इतना नहीं होगा वो बहुत मुझे लगत to Trump राइट दूसरी चीज जो सबसे important चीज यह है कि आप रसिया के point of view से देखो तो Trump रसिया के लिए थोड़ा okay okay है बट इरान के लिए वो बहुत जादा सकते हैं अभूड है आप यह कह सकते हो राइट बट अगर मान के चलिए Middle East में जो अभी तनाव है अगर वो control मा आ जा आता है तो एक crisis खतम होगा तो इससे Europe प्लस Middle East दोनु में stability आएगी और उससे कहीं ना कहीं overall जो market है वो with respect to energy with respect to oil and gas बहुत ही better होने वाला है तो अब हम बात करते हैं कुछ sector की जो जिनको advantage मिल सकता है क्योंकि Trump यहाँ पे elect हुए है तो यहाँ पे जो sector है पहला sector जो मुझे ल revenue आता है वो यूरोप और USA से आता है more than 70% इसलिए अगर आप आज का जब विजल्ट अनाउंस हुआ था तो आप देख सत्लियों कि निफ्ती IT में ठीक ठाक 3% किया almost 4% की एक uptrend आया था बहुत ही important है इसको समझना आप कोई भी अगर आप large cap stock देखो या फिर mid cap stock देखो तो वहाँ पर भी अच्छी खासी value आई थी यहाँ पर मैं किसी भी stock को sell या buy करने का recommendation नहीं दे रहा हूं वो solely आप खुद research कीजिए अच्छे से research कीजिए valuation देखिए अपने financial advisor से consult कीजिए then उसके बाद आप sell या buy कीजिए तो IT sector पर हम ध्यान दे सकते हैं after the electing Donald Trump then defense sector के उपर हम हम ध्यान दे सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी defense sector की companies हैं जो आप देख सकते हो यहाँ पर राइट उस पर हम ध्यान दे सकते हैं उनको individually हम पढ़ सकते हैं और उसके बाद अपना एक point of view रख सकते हैं आगर आप defense sector में भी देखोगे तो आज अच्छी खासी value हुई थी after that election announcement then electric vehicle and auto share देखिए एक छोटी सी चीज में आपको बताना चाहूंगा जब Donald Trump elect हुए हैं तो वहीं पर Elon Musk बहुत ज्यादा है पी है आपका space x जो कि space से related है राइट आपका EV टेसला राइट में भी ऐसा हो सकता है कि टेसला भारत में एंटर कर जाए डैट कुड भी possible राइट ऑल्सो अगर आप बात करें ओटो सेक्टर की या ओटो एंसलेरी की अगर हम बात करें तो यूएस में इंडिया एक्सपोर्ट करता है तो इसलिए EV सेक्टर ना ओटो सेर पर फोकस किया जा सकता है और आप यहां पर देख सकते हैं निफ्टी ओटो भी आज 1.25% की वेली यहां पर हुई है that is positive right but ऐसा जरूरी नहीं है कि that will be that really will be sustained for the long term that we will have to see individually and we will have to study the individual stocks okay साथ में हमें इस बात का भी ध्यान देना चाहिए कि valuation कहां पर है ऐसा नहीं कि आप बहुत ही over about किसी stocks को ले लो next है फार्मा सेक्टर फार्मा सेक्टर पे भी एक बहुत ही अ फार्मा सेक्टर में leader है राइट यह आपको पता होगा तो फार्मा सेक्टर में भी आ आज एक अच्छी रेली थी तो फार्मा जो index है फार्मा जो सेक्टर है उसमें जो सेर्स हैं उनको भी अपन देख सकते हैं और अच्छे से पढ़के एक investing opportunity create की जा सकती है next अगर आप दे बैंक हैं, उनके उपर हम बात कर सकते हैं, आज बैंक में भी एक 0.34% की रेली यहां पर दिखाई दी थी, जब मैं बैंक की बात करता हूं, तो एक बार आप आप लार्ज कैप बैंक या फिर प्राइवेट बैंक पर कंसीडर कर सकते हो, और उनको इंडिविजुली स्टेडी कर सकते हो, सेम, PSU सेयर पर भी यहां पर फोकस किया जा सकता है, विकॉस में भी देर कुट बी मोर इंफ्लोस कुट कम फ्रॉम दा आउटसाइड मार्केट, सो यह कुछ सेयर थे, कुछ सेक्टर थे, जहां पर डॉनाल ट्रम्प की वज़ा से, में भी कुछ पोजिटिव इंपक्ट आ सकता है, अच्छा, आप मुझे कमेंट्स करके बताएं कि आपको क्या लगता है, कि कि सेक्टर में बहुत अच्छी ऑप्रचिनेटी क्रिएट हो सकत है कि, जैसे कि हम एक्सपोर्ट करते हैं, USA को, USA भी हमको एक्सपोर्ट करता है, तो उस केस में हम बहुत ज़्यदा टैरिफ यहां पर लगाते हैं, या फिर जैसे कि हम कॉंपिटिशन को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने के लिए, आप देखोगे, फिरी मार्किट नहीं द पड़ेगा, सेम, अगर आपको यह पता होगा कि, USA एक सुपर पावर है, तो USA की एकॉनमी अगर अच्छा करेगी, तो most probably world की एकॉनमी भी अच्छा करेगी, आप देखते होगे, अगर कभी US की मार्किट गिरती है, तो उसका इंपक्ट इंदियन मार्किट पे भी आता है, राइट, so that was for the today's video, thanks for watching, I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपका कोई भी comment है, तो आप comments box में बता सकते हो, thank you, thank you very much.